ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचाईता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है कल एक बड़ा ही पावन अफसर आने वाला है जब इस धरा पर स्वेम भगवान विचरन करेंगे गणपती जो है कल आ रहे हैं आप सब के घर तो इस मुहुरत को व्यर्थ ना जाने दीजेगा मैं आपको एक ऐसी छोटी सी सरल साधना बताऊँगा जिसको करने के बाद आपके भंडार भजाएंगे रिद्धी सिद्धिक आपके घर में वास होगा ये जो है मंत्र इतने सालों से गुपत रखा गया है कि अब जो भी से करेगा वो देखते ही देखते एक ही दिन में इसका असर देख लेगा ये इतना चमतकारी मंत्र है कि जो आँख मूनते ही आपके काम बना देगा अगर पैसो से रिल्टेड कोई ऐसी परिशानी हो आपके जो है कारे रुके हुए हूँ पैसो से और किसी भी तरह की अगर धन्त से संबंदित परिशानी हो तो वो इससे दूर हो जाएगी दिन दोगना अगर राजचोगनी तरक्की करनी है तो गणपती का ये मंत्र जो है इसका जाब कीजेगा तो कल सुबह ग्यारा बजे से स्थापना शुरू हो जाएगी गणपती की स्थापना कीजे और उसके बाद उनको दूर्वा और गुड के लड़ू जो चूर्मा होता है हम जो चूर्मा बनाते हैं उसके लड़ू बनाईएगा और भीगे चाबल ये तीन चीजे जो हैं भगवान को चड़ाईए अरपित कीजे और उसके बाद ग्यारा माला दस दिन तक ये मंत्र आपको जाब करना है मंत्र है गम गणपतै एक द्रीको फटफट स्वाहा मंत्र एक बार फिर ओम गम गणपतै एक द्रीको फटफट स्वाहा ये मंत्र आपको कहीं नहीं मिलेगा क्योंकि इसको जो साध लेगा वो माला माल हो जाएगा रातो रात आपके घर लक्ष्मी का वास हो जाएगा जो लक्ष्मी के खजाने के जो संत्री है कुबेर जी उनके घर में सीधा प्रवेश आपको हो जाएगा इस मंत्र से इसके बाद आपके जो व्यापार हैं वो खुलने शुरू हो जाएंगे जो कर जिता वो दूर होना शुरू हो जाएगा बस एक बार इस मंदर को कीजेगा यह चोटा सब प्रोसेस है आप इसको कीजेगा ग्यारा माल आपको करना है दस दिन तक और इसके बाद देखिये किस तरह से चमतकार होते हैं किसी भी तरह की जानकारे के लिए कॉल कीजेगा 999-284-1625 धन्यवाद